जितने भी लोगों का Low Value Content का दिक्कत आ रही है, उसके वेबसाइट में किसी भी तरह का दिक्कत आ रही है तो आप मुझे Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हो और वहां पर अपने वेबसाइट का लिंक शेयर कर सकते हो, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि आपके वेबसाइट पर किस तरह का अप्रूवल हो होगा, आपके अपने वेबसाइट पर क्या गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से Adsense approval नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हो SANDEEP BLOGGING TIPS है, जाके Instagram पर सर्च करोगे और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिर मैं आपको बताऊंगा कि अपने वेबसाइट पर क्या दिक्कत कर रहा है, फिर आपका वेबसाइट को रिव्यू करूंगा। और इस वीडियो में मैं जितने भी लोगों ने यहाँ पर वेबसाइट का लिंक शेयर किया था उन सारे लोगों को वेबसाइट रिव्यू करके दिखाने वाला हूँ कि आपके वेबसाइट पे क्या दिक्कत आ रही है, क्या क्या आपने वेबसाइट पर सुधार कर रहे हैं जिसकी वजह से Adsense approval नहीं हो रहा है, क्या आपने आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो सबसे पहले नंबर का वेबसाइट है E D tech two blogspot dot com है। उससे पहले मैं एक बात बना बताना चाहता हूं कि भाई देखो, यदि आपका वेबसाइट इसमें नहीं है तभी भी इस वीडियो को कंप्लीट देखोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि वेबसाइट पर Adsense approval कैसे लिया जाता है यदि Low Value Content का दिक्कत आती है। तो सबसे पहले नंबर का वेबसाइट है, देखो इस वेबसाइट को हमने होम पेज पर आया है, लेकिन ऊपर में देख सकते हो फेवी आइकन भी नहीं है और उसके साथ में यहाँ पर अबाउट का ऑप्शन आ रही है, यानी कि अबाउट का सेक्शन खुला हुआ है। हालांकि हमने होम पेज का ऑप्शन खोला है तो देखो इस तरह का आप गलती कर रहे हैं। उसके बाद देखोगे तो नीचे में यहाँ पर आपने ड्रॉप मेनू बना रखा है। जैसे मैं ड्रॉप मेनू वन पर मैं क्लिक करता हूँ तो किसी भी तरह का रिडायरेक्ट नहीं हो रहा है, किसी भी तरह का वर्किंग नहीं कर रहा है, सिर्फ यहाँ होम पेज पर ही क्लिक हो जा रही है। उसके बाद नीचे में डॉक्यूमेंटेशन में मैं क्लिक करता हूँ तो सोरा ब्लॉगिंग टिप्स पर आ जाती है, जहां से आपने टेम्पलेट को इंस्टॉल किया है। उसके बाद देखोगे तो कहीं पर भी आपने अच्छी तरह से कस्टमाइजेशन नहीं कर रखा है। और पोस्ट की बात करें तो देखो भाई, मैं इनको एक आध पोस्ट आपको खोल के दिखा रहा हूँ कि देखो भाई इस तरह के लोग आते हैं जो इस तरह से ब्लॉगिंग फील्ड में न्यू न्यू होते हैं तो उनको पता नहीं होता है, तो सिर्फ इसी तरह से नॉर्मल लिखते जाते हैं। जैसे हमने इनका एक दो पोस्ट ओपन किया था, नीचे मैं चले आता हूँ, देख सकते हो एक बेस्ट मोबाइल फॉर आईटेल। जो लोग ब्लॉगिंग में करते हैं, ब्लॉगिंग को नॉलेज है, उन लोगों को पता होगा कि इस तरह का पोस्ट पर कभी भी अप्रूवल नहीं होता है और कभी भी इस तरह का पोस्ट गूगल में रैंक ही नहीं करता है। देखो इस तरह से आप पोस्ट कर रहे हो, उसके बाद नीचे देखोगे तो कुछ इस तरह से कर रहे हो, कहीं से आपने कॉपी पेस्ट तो किया होगा क्योंकि इस तरह का आपने आर्टिकल्स लिख रखा है, लेकिन आपको यहाँ पर इस तरह से वर्क करोगे तो अप्रूवल कैसे मिलेगा और आपका वेबसाइट भी रैंक नहीं करेगा, जिससे आपको ट्रैफिक भी नहीं आएगी। तो इस यूजर्स को मैं यही सजेस्ट करना चाहता हूँ कि मेरे चैनल पर जाओ, उसके बाद प्लेलिस्ट का एक सेक्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आना है। और यहाँ पर आने के बाद देखो मैं एक बात बता रहा हूँ, यहाँ पर हमने एक प्लेलिस्ट चलाया है जिसमें हमने फुल ब्लॉगर कोर्स चलाया है बिगनर्स टू एडवांस लोगों के लिए। ये वाला जाकर आप लोग प्लेलिस्ट देख लेना है, जिसमें आपको समझ में आ जाएगा टेम्पलेट कस्टमाइजेशन कैसे किया जाता है। जो ब्लॉगर को बेसिक है नॉलेज ना, वही पता लगेगा, यानी कि बिगनर्स लोगों के लिए बहुत फायदा होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन पर आएंगे तो इसी भी, इसमें भी किसी भी तरह का वर्क नहीं करेगा, सिर्फ यहाँ पर होम पेज पर ही डायरेक्ट करेगा। देख सकते हो ये दूसरे वेबसाइट पर ही डायरेक्ट कर रहा है जहाँ से इन्होंने टेम्पलेट को इंस्टॉल किया है। तो इसमें बहुत सारी गलतियां हैं। सबसे पहले कस्टमाइजेशन वगैरह सही करने के बाद ही अप्रूवल के लिए अप्लाई करना होगा, उसके बाद ही यहाँ अप्रूवल मिलेगी। अब हमारे पास अगले नंबर का वेबसाइट है क्रीपल पुकेन ने भेजे हैं। इस वेबसाइट को मैं यहाँ पर ओपन किया तो देखो इस वेबसाइट में देखो पोस्ट भरा तो सही है क्योंकि एक educational वेबसाइट है, कहीं ना कहीं यहाँ पर नाइन टेन या फिर एट लोगों को बच्चों के लिए यहाँ पर कंटेंट, ये क्वेश्चन वगैरह, आंसर वगैरह, पीडीएफ वगैरह देते रहते हैं, तो एक educational वेबसाइट की कैटेगरी में आता है। लेकिन इसमें दिक्कत क्या है कि आपकी वेबसाइट का जो टेम्पलेट लगा रखा है वो टेम्पलेट कस्टमाइजेशन नहीं है, उसका जो एसईओ फ्रेंडली टेम्पलेट नहीं लगा रखा है। क्योंकि देखो इस तरह का टेम्पलेट कैसे वर्क करेगा भाई, इस तरह का टेम्पलेट पे कभी भी अप्रूवल नहीं होता है, ये आप बात मान लो। यहाँ पर देखोगे तो नेविगेशन बार का इतना बड़ा ऑप्शन दे रखा है, लेकिन इतना में नेविगेशन बार लगा रखा है क्योंकि आपको टेम्पलेट ही उसी तरह से डिजाइन किया गया है। यहाँ पर देखोगे ब्लॉक्स है, यहाँ पर बॉक्स है। उसके बाद नीचे में भी आओगे तो देखोगे तो यहाँ पर भी किसी भी तरह का टेम्पलेट नहीं सिर्फ लगाया गया है, सिर्फ हॉरिजेंटल वाइज यानी कि सिर्फ ऊपर वाइज यहाँ पर देख सकते हो इस तरह का आपने पोस्ट लिख रखे हैं। तो इस कंडीशन में Adsense अप्रूवल नहीं होगा। आपके वेबसाइट पर पोस्ट है, आपका वेबसाइट पर बहुत ज़्यादा पोस्ट है और सारा पोस्ट ठीक है, लेकिन आपका टेम्पलेट ही सही नहीं है, तो टेम्पलेट को सबसे पहले बदलना होगा, क्योंकि इस तरह का पोस्ट कौन सा रीड करेगा भाई, क्योंकि ये क्वेश्चन आंसर का वेबसाइट है, तो बढ़िया सा एक प्रीमियम टेम्पलेट चाहिए। तो अब आपको यहाँ पर दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि भाई टेम्पलेट कहाँ से लाएं, तो मेरे चैनल पर जाओ और ये वाला वीडियो देखो, यहाँ पर हमने बताया है, ये या फिर सर्च कर सकते हो top five blogger template free download. उसके बाद यहाँ पर SANDEEP BLOGGING TIPS यूट्यूब पर लिख देना, तो मेरा ये वाला वीडियो आएगा, वो देख लेना, तब आपको समझ में आ जाएगा। मैंने अच्छे अच्छे प्रीमियम टेम्पलेट जो आपको फ्री में प्रोवाइड कर रखा है, तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको टेम्पलेट लगाने की जरूरत है। उसके बाद Adsense के लिए अप्लाई कीजिए, Adsense अप्रूवल हो जाएगा, क्योंकि इस टेम्पलेट में नहीं होगा। बड़ा इतना बड़ा बैनर आपने लगा रखा है, इसी वजह से आपको दिक्कत होगी और आपका पोस्ट का इधर साइड बाई साइड यहाँ बॉक्स है, इसी तरह से आपका प्रॉब्लम होगा, तो टेम्पलेट को चेंज करिए। थर्ड नंबर का वेबसाइट है blog tech in dot com. देखो भाई, मैं सारे लोगों को इसी तरह का रिकमेंडेड करता हूँ, इसी तरह का वेबसाइट बनाओ जिसमें बढ़िया सा यूनिक कंटेंट लिखो, फ्रेश सा यहाँ पर टेम्पलेट लगाओ और फ्रेश सा अप्रूवल हो जाएगा। सबसे पहले आपको अप्रूवल के लिए ध्यान नहीं देना, सबसे पहले कस्टमाइजेशन के लिए ध्यान देना है, टेम्पलेट सही होना चाहिए, पोस्ट आर्टिकल्स यूनिक होना चाहिए। उसके बाद अप्रूवल के लिए ऑटोमेटिक अप्लाई करोगे, ऑटोमेटिक आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही अप्रूवल हो जाएगा। तो देखोगे मैं सारे लोगों को यही सजेस्ट करता हूं कि इस तरह का वेबसाइट से आपको कुछ सीखना चाहिए। देखो इस वेबसाइट में सारा चीज़ सही है, इस तरह का आर्टिकल्स लिखो, फास्टैग रिचार्ज कैसे करें इन हिंदी। मैं मानता हूं कि इस तरह का आर्टिकल्स बहुत सारे हैं, लेकिन ये आपको बहुत यूनिक कंटेंट है। ओल्ड कॉइन सेल कैसे करें, देखो इस तरह के आर्टिकल्स है जो बहुत यूनिक होते हैं। यहाँ पर how to invest in share market, stock market in Hindi, ये थोड़ा सा ज़्यादा इसमें कंपटीशन है, लेकिन ओवरऑल ये माने तो सही है। उसके बाद देखोगे तो यहाँ पर बढ़िया बढ़िया इन्होंने आर्टिकल्स लिख रखे हैं, लेकिन इनको अप्रूवल नहीं हो रहा है। तो इनको मेन कारण यही है कि आपके वेबसाइट पर पोस्ट की थोड़ा सा कमी है। आपको 30 रिजल्ट ही शो रहा है, जब मैं चेक कर रहा हूँ तो 30 ही पोस्ट इंडेक्स है, तो आपको और ज़्यादा पोस्ट लिखने की जरूरत पड़ेगी। आपको 35 से 40 पोस्ट आपको कर दीजिए, देन Adsense के लिए अप्लाई कर दीजिए। 35 प्लस पोस्ट हो जाएगा तो Adsense के लिए अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि आपके वेबसाइट में पेजेस वगैरह सही है। और मैं सारे लोगों को यही रिकमेंडेड करता हूँ कि इसी तरह का आपको पेजेस वगैरह बनाना है और हर एक कैटेगरीज को आपको यहाँ पर फॉलो करना है। हर एक कैटेगरी में आपका पोस्ट होना चाहिए और उसमें आपको इंटरलिंकिंग भी होना चाहिए। जैसे मैं यहाँ इन्वेस्टमेंट पर क्लिक करूँगा तो इन्वेस्टमेंट का पोस्ट ओपन होना चाहिए, ना ताकि यहाँ डिजिटल मार्केटिंग का इन्होंने बना रखा है, इसमें यहाँ पर नहीं ओपन होना चाहिए। तो इन्होंने सारा चीज़ सही किया है, तो इसमें चेक करने का कोई सवाल ही नहीं है, यानी कि चेक मैं कैसे करूँ, इसमें सारा चीज़ तो सही है। तो जो भी चीज़ मैंने बताया, सिर्फ ज़्यादा पोस्ट लिखे Adsense के लिए अप्लाई कीजिए। Adsense अप्रूवल होने के बाद इसी वीडियो को comment में जरूर आप बताइएगा कि आपको अप्रूवल मिल गया है, ताकि हमारे और भी ऑडियंस को पता लग सके। हमारे पास अगले नंबर का वेबसाइट है all right mobile dot com. इस वेबसाइट में देखो भाई, इस तरह के वेबसाइट में कैसे अप्रूवल होगा भाई, इस तरह के वेबसाइट में आपको एक ही चीज़ का कमी है, वो आप यहाँ पर अफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट कर दो। आप यहाँ पर प्रोडक्ट शेयर करना शुरू कर दो, प्रोडक्ट की मार्केटिंग करना शुरू कर दो, क्योंकि इस तरह के वेबसाइट है जो ऑलरेडी ई कॉमर्स वेबसाइट में यहाँ पर आती है। तो ई कॉमर्स वेबसाइट का जो अप्रूवल का चांस होता है वो फिफ्टी फिफ्टी होता है। जैसे मैं इनका कोई भी एक पोस्ट खोल लेता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो Realme G two N U three का प्राइस इन्होंने बताया है। तो यहाँ पर पोस्ट ओपन करने के बाद देखो कुछ इस तरह से यहाँ पर प्राइस वगैरह बताया है, सीपीयू रैम स्टोरेज वगैरह बनाया है। उसके बाद यहाँ पर छोटा सा डिस्क्रिप्शन लिखा है, उसके बाद यहाँ पर पोस्ट खत्म हो गया। तो भाई इस तरह का अप्रूवल कैसे मिलेगा इस तरह के वेबसाइट में? इस तरह के देखो यहाँ पर आपने कोलैबोरेट का भी ऑप्शन यहाँ पर लगा रखा है, ब्रांडेड का भी। तो इस तरह का अप्रूवल नहीं होगा, तो इसमें कोई चेक करने का सवाल ही नहीं होता है, क्योंकि अप्रूवल ही नहीं होगा। इस तरह के वेबसाइट पर एडसेंस के लिए अप्लाई करोगे तो रिजेक्टेड कर दिया जाएगा। मेरे पास अगले नंबर का वेबसाइट है अपॉर्चुनिटी गाइडर डॉट कॉम। इस वेबसाइट में क्या दिक्कत है? मात्र तीन दिक्कत है। सबसे पहला दिक्कत है कि इसमें एस एस एल सर्टिफिकेट नहीं लगाया गया है, जिससे इसका कनेक्शन सिक्योर नहीं है। उसके बाद इस वेबसाइट में यहाँ पर टेम्पलेट सही नहीं लगाया गया है, क्योंकि टेम्पलेट इस तरह से लगाया गया है, नेविगेशन बार का इशू है। इतना बड़ा आपका नेविगेशन बार हो गया है, आपको यहाँ पर नेविगेशन बार इतना छोटा ही होना चाहिए तब जाकर अप्रूवल होगी। तो इस नेविगेशन बार को चेंज करने के लिए टेम्पलेट को मैंने अभी बताया कि ये वाला जाकर वीडियो देख सकते हो। तो इसके बाद अप्रूवल हो जाएगा, क्योंकि इसमें पोस्ट की संख्या बहुत ज़्यादा है, 61 पोस्ट है। तो इसमें हमने क्या ज़्यादा चेक करूँ, सिर्फ दो तीन गलती है वही मैंने बताया, उसको फिक्स करने के बाद अप्रूवल के लिए अप्लाई करना है, एडसेंस अप्रूवल मिल जाएगा। तो भाई अब हमने तीन वेबसाइट लगातार सेलेक्ट किया और तीनों वेबसाइट को आपको ध्यान से देखना है। देखो मैं क्यों कर रहा हूँ वो यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि तीनों वेबसाइट में क्या है दिक्कत। तो तीनों वेबसाइट में देखो सबसे पहला नंबर का वेबसाइट है जो जिसमें नीचे आए होगे तो नीचे में देख सकते हो इन्होंने ब्लॉगर का जो टेम्पलेट लगा रखा है उसका फुटर क्रेडिट हटाना भूल गया है। तो देखो फुटर क्रेडिट यहाँ पर शो हो रही है। उसके बाद देखोगे तो सेकंड नंबर का वेबसाइट है Hindi live two dot com. इसमें क्या दिक्कत है तो इसमें इसको पोस्ट और इसमें लिखने की भाई की ज़रूरत है। उसके बाद देखोगे तो इसमें यहाँ पर पोस्ट वगैरह सही है, जो कि यहाँ पर नीचे में यहाँ से लगाया जाता है और यहाँ पर जो भी लेआउट पेज होते हैं वो लेआउट पेज को यहाँ पर राइट में लगाया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हो इन्होंने लेफ्ट में ही कर रखा है, ओवरले हो गया है ये दोनों, जो थोड़ा मैं हाईलाइट करके आपको दिखा रहा हूँ। देखो यहाँ पर दो दोनों ओवरले हो गया है, तो ये दोनों को भी यहाँ पर साइड में करने की जरूरत पड़ेगी, यहाँ पर साइड करना है। और उसके बाद देखोगे तो लास्ट वाला है तो इसमें ऊपर में सिर्फ होम पेज की जरूरत है, इसमें बहुत सारा पोस्ट है, सिर्फ आपको 10 से 15 पोस्ट और लिख देना है जब अप्रूवल के लिए अप्लाई करने करने के बाद। तो यहाँ पर देख सकते हो तीनों वेबसाइट को हमने एक बार इसीलिए सेलेक्ट किया कि इस वेबसाइट में थोड़ा थोड़ा चेंजेस करने की जरूरत पड़ेगी और ये सब चेंजेस को करने करने के बाद ये अप्रूवल के लिए अप्लाई करेंगे तो देख सकते हो अगला बार आप ही इसी वीडियो के नीचे में देखोगे comment में तो ये तीनों भाई मुझे comment जरूर करेंगे कि मुझे अप्रूवल मिल गया है। तो इस तीनों वेबसाइट को आपको फॉलो करना है और इस इस तीनों वेबसाइट की तरह ही आपको वर्क करना है।
तो भाई इसी तरह से हमने जितने भी लोगों ने वेबसाइट का लिंक शेयर किया था उनको हमने चेक कर लिया है। यदि आप कोई वेबसाइट से मुझसे चेक करवाना चाहते हैं, रिव्यू करवाना चाहते हैं, मुझे Instagram पर संपर्क करें। SANDEEP BLOGGING TIPS Instagram पर सर्च करोगे तो आ जाएगा और उसके बाद मुझे जरूर कॉन्टेक्ट करना। सारे लोगों को मैं रिप्लाई देता हूं तो 100% आपको भी रिप्लाई दूंगा, लेकिन उससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, वीडियोज़ को लाइक करना होगा। इसी इसी तरह के कंटेंट में इंटरेस्ट रखते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत।